दोस्तों बात करते हैं deepak nitrate के बारे में। देखिए सुबह से इंतजार हो रहा था क्वार्टर फोर के नतीजों का, तो नतीजे आ चुके हैं, डिक्लेयर हो चुके हैं। किस तरीके का एक्शन हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है, तो सारी चीज़ें सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं और जानने की कोशिश करेंगे कि आगे किस तरीके का एक्शन हमें इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए सबसे पहले बड़ा धमाका कंपनी की तरफ से हम लोग को दिखाई दे रहा है और लगभग साढ़े चार रुपये प्रति शेयर के हिसाब से ये कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है। तो डिविडेंड दिया है कंपनी ने साढ़े चार रुपये प्रति शेयर के हिसाब से जो है डिविडेंड मिलने वाला है। जो लोग अभी से इसके अंदर खरीदारी करेंगे तो उनको ये डिविडेंड का लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। जो लोग पहले से ही इसके अंदर खरीदारी किए हुए हैं तो उनको भी जो है इस डिविडेंड का लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। तो रिकॉर्ड डेट से पहले आपको इसके अंदर खरीदारी करनी है तो ही आप इस डिविडेंड का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों जान लेते हैं कि नतीजों के अंदर किस तरीके का एक्शन अब आपको देखने को मिल रहा है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो आपको यहाँ पे लगभग पाँच कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं, ये स्टैंड अलोन रिजल्ट हैं और ये जो आपको आगे के कॉलम दिखाई दे रहे हैं ये आपके जो है कंसोलिडेट रिजल्ट हैं। तो दोनों को सही तरीके से समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके का एक्शन हमें बाजार के अंदर देखने को मिलेगा। अब स्पेशली अगर बात करें deepak nitrate के अंदर, अब देखिए ये जो सारी वैल्यू आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है ये करोड़ के अंदर है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि स्टैंड अलोन रिजल्ट हम लोग को किस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे किस तरीके का एक्शन देखने को मिल रहा है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के अंदर किस तरीके का एक्शन दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे टोटल इनकम की। तो लगभग प्रेजेंट क्वार्टर में 528 करोड़ के आसपास निकल के आ रही है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रही थी लगभग 490 करोड़ के आसपास। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे टोटल इनकम के अंदर हम लोग को जंप देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से बात करते हैं पिछले साल की, तो लगभग 526 करोड़ के आसपास निकल के आ रही थी, तो वहाँ से भी हम लोग को तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। 528 करोड़ के आसपास इस समय टोटल इनकम जो है निकल के आ रही है। अब बात करते हैं दोस्तों खर्चों की, तो 391 करोड़ के आसपास खर्चे निकल के आए हैं प्रेजेंट क्वार्टर में, और अगर पिछले क्वार्टर को देखें तो लगभग तीन सौ उनसठ करोड़ के आसपास दिखाई दे रहे हैं। खर्चों के अंदर बढ़त देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी हमें बढ़त देखने को मिल रही है। तीन सौ छियासठ करोड़ के आसपास निकल के आ रहे हैं, वहाँ से भी हम लोग को ये बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स किस तरीके का दिखाई दे रहा है। तो लगभग एक सौ सैंतीस करोड़ के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में हम लोग को दिखाई दे रहा था महज 131 करोड़ के आसपास। कहने का मतलब ये कि पिछले वाले क्वार्टर से प्रॉफिट के अंदर हम लोग को तेजी का मोमेंटम देखने को मिला है। पिछले साल की बात करें तो एक सौ उनसठ करोड़ के आसपास ये आपको दिखाई दे रहा है, तो वहाँ से हम लोग को गिरावट का मोमेंटम देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट जो है गिरता हुआ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की बात करें तो बढ़त देखने को मिल रही है। इसी तरीके से दोस्तों बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो 101 करोड़ के आसपास निकल के आ रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रहा था लगभग 97 करोड़ के आसपास। इसी तरीके से बात करते हैं पिछले साल की, तो 116 करोड़ के आसपास ये डेटा आपको दिखाई दे रहा है, तो वहाँ से हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अगर बात करें तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। अब देखिए जानने की कोशिश करते हैं कि कंसोलिडेट रिजल्ट के अंदर हम लोग को किस तरीके का एक्शन देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले टोटल इनकम की बात कर लेते हैं, तो प्रेजेंट क्वार्टर में दिखाई दे रही है चौदह सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास, तो यहाँ पर भी आपको बढ़त देखने को मिल रही है, बारह सौ उनतालीस करोड़ के आसपास दिखाई दे रही थी आपको पिछले क्वार्टर में, वहाँ से तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। इसी तरीके से अगर पिछले साल का देखें तो एक हज़ार करोड़ के आसपास ये फिगर आपको दिखाई दे रही है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको यहाँ पर भी बढ़त देखने को मिल रही है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी टोटल इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। अब देखिए, अगर प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं तो तीन सौ नवासी करोड़ के आसपास प्रेजेंट क्वार्टर में आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। पिछले वाले क्वार्टर की देखें तो 290 करोड़ के आसपास आपको ये प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको जंप देखने को मिल रही है। और अगर पिछले साल का भी देखें तो भी आपको जंप देखने को मिल रहा है, यानी कि 200 करोड़ के आसपास पिछले साल था, वहाँ से भी तेजी के संकेत कंपनी के अंदर प्राप्त हो रहे हैं। तो एक बड़ा एक्शन दोस्तों हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। देखिए, नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो 290 करोड़ के आसपास निकल के आ रहा है प्रेजेंट क्वार्टर में। यही प्रॉफिट अगर पिछले क्वार्टर से तुलना करें तो 216 करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रहा था, वहाँ से तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं कंपनी के अंदर। इसी तरीके से अगर पिछले साल की बात करें तो एक सौ बहत्तर करोड़ के आसपास निकल के आ रहा था पिछले साल, वहाँ से देखें तो काफ़ी तगड़ा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ओवरऑल कंपनी की तरफ से हम लोगों को शानदार नतीजे इस समय देखने को मिल रहे हैं। देखिए, स्टॉक्स के अंदर एक बड़ा एक्शन आपको आज के दिन देखने को मिला, पॉजिटिव क्लोज होता हुआ नजर आया है। तीन परसेंट से ज़्यादा की तेजी आज के दिन देखने को मिली है। पूरे दिन भर आपको इसके अंदर कंसोलिडेशन का मूड जरूर दिखाई दिया, बट लास्ट टाइम इसके अंदर काफ़ी तगड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ दिखाई दिया। हाई की बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस रुपये के आसपास क्लोज होता हुआ नजर आया और अगर लो की बात करें तो अट्ठारह सौ पैंतालीस रुपये तक के लो इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। देखिए, बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है कहीं जाकर लॉन्ग टर्म में। एक महीने के अंदर अच्छा खासा रुझान देखने को मिल चुका है, लगातार तेजी है पिछले छः महीने में। और अगर रिटर्न की बात करें तो एक सौ बावन परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न बनते हुए नजर आए हैं। इसी तरीके से अगर पाँच साल की बात करते हैं तो भी मोमेंटम आपको पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। दो हज़ार छः सौ चवालीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आ रहे हैं। दो हज़ार दस के अंदर मात्र सत्रह रुपये के आसपास कीमत हुआ करती थी, वहाँ से लगातार जो है उछाल देखने को मिल रहा है। दस हज़ार छः सौ चौरानवे परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। तो नतीजों के बाद में एक बड़ा धमाका हम लोग को देखने को मिलेगा। एक तो ये है कि कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती हुई नजर आ रही है और स्टॉक्स के अंदर एक बड़ी हलचल देखने को मिलेगी, क्योंकि नतीजे बहुत ही शानदार दिखाई दे रहे हैं हम लोग को। नतीजों के साथ साथ जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि ये भी अपडेट हो चुका है। लेटेस्ट डेटा इस समय हमारे सामने स्क्रीन पर अवेलेबल है। तो मार्च 2021 के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर बात करें तो पैंतालीस दशमलव छः नौ परसेंट के आसपास आपको दिखाई दे रही है। लगातार जो है इसके अंदर हम लोग को कोई भी बदलाव नहीं देखने को मिला है अगर एक साल की बात करें तो, यानी कि मार्च 2020 से लेकर मार्च 2021 तक कोई भी बदलाव हमें प्रमोटर्स की होल्डिंग के अंदर नहीं दिखाई दे रहा। अब बात करते हैं एफ की, तो इनकी तरफ से हम लोग को बिकवाली देखने को मिल रही है। पिछले वाले क्वार्टर में अगर होल्डिंग की बात करें तो तेरह दशमलव दो छः परसेंट के आसपास होल्डिंग थी, वहाँ से गिरती हुई नजर आई है, ग्यारह दशमलव आठ सात परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग दिखाई दे रही है। इससे पहले देखें तो लगातार पॉजिटिव मोमेंटम कंपनी के अंदर दिखाई दिया था। इस क्वार्टर के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है एफ की तरफ से। अब बात करते हैं दोस्तों डी की, तो जो घरेलू निवेशक हैं उनकी तरफ से किस तरीके का रुझान दिखाई दे रहा है। तो पिछले वाले क्वार्टर में अगर होल्डिंग देखें तो दस दशमलव पाँच तीन परसेंट के आसपास थी, अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो ग्यारह दशमलव छः चार परसेंट के आसपास बन बन के नज़र आ रही है। तो कहने का मतलब ये कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको पॉजिटिवनेस देखने को मिल रही है, मजबूती देखने को मिल रही है। इससे पहले देखें तो लगभग सोलह दशमलव एक नौ परसेंट के आसपास होल्डिंग थी पिछले साल, वहाँ से लगातार गिरावट का सिलसिला चल रहा था। तो ये वाला क्वार्टर काफ़ी शानदार कहा जा सकता है, ऊपर की तरफ हम लोग को मोमेंटम देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों पब्लिक की होल्डिंग की, तो देखिए धीरे धीरे करके मूवमेंट ऊपर की तरफ ही दिखाई दे रहा है। ओवरऑल लगभग सत्ताईस दशमलव एक पाँच परसेंट के आसपास होल्डिंग थी पिछले साल, वहाँ से अगर अभी तुलना करें तो लगभग तीस दशमलव आठ परसेंट के आसपास होल्डिंग दिखाई दे रही है, जो कि पिछले क्वार्टर से भी हम लोग को ज़्यादा ही दिखाई दे रही है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि अदर्स यानी कि म्यूचुअल फंड्स वगैरह एक्टिव हैं या नहीं, तो फिलहाल में कोई होल्डिंग नहीं दिखाई दे रही है इस वाले क्वार्टर में। इससे पहले देखें तो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही थी। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आती रहती हैं, तो देखिए आईपीओ जब भी आता है तो शुरुआती दौर में अच्छे खासे रुझान हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलते हैं, मल्टीपल रिटर्न हमारे बनते हुए नजर आते हैं। अब देखिए जल्दी से आईपीओ के अंदर हमारा जो है अलॉटमेंट नहीं होता है, तो उसके लिए हमें पहले से ही तैयारी करके चलनी पड़ती है। तो आपको मल्टीपल डीमेट अकाउंट ओपन करा के रख लेनी चाहिए। अब देखिए जब भी डीमेट अकाउंट ओपन कराते हैं किसी भी कंपनी के अंदर तो अकाउंट ओपनिंग चार्ज हम लोगों को देना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं वही आपको बात बता रहा हूँ, UPSTOX के अंदर अगर आप अभी फ़िलहाल में डीमेट अकाउंट ओपन कराते हैं, क्योंकि क्लोजिंग चल रही है महीने की, तो अभी फ़िलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर चल रहा है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहे हैं, किसी भी तरीके का अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। और वैसे भी अगर कंपनी के अंदर आप काम करते हैं तो लॉन्ग टर्म में डिलीवरी चार्ज वैसे भी नहीं लेती है, ब्रोकरेज चार्ज फ्री है। तो इसके अंदर आप डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, अभी इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसके अंदर अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.